Hello फ्रेंड्स, इस video में हम आपको बताएंगे कि आप Google Drive में Password kaise लगाएंगे, Google Drive में लॉक kaise लगाएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, होता क्या है कि आपके Google Drive में बहुत सारे फ़ोटोज़ होते हैं जो कि आपकी अपनी फ़ोटो होती हैं और कोई भी आदमी, कोई भी व्यक्ति लेके आपके Google Drive को ओपन करके फ़ोटो देख सकता है। तो आप कैसे इसमें लॉक लगाएंगे, तो इसी चीज़ को हम बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, जैसे ये Google Drive है तो इसको अगर हम क्लिक करते हैं तो ये देखिए ये खुल जा रही है, तो कोई भी फ़ोटो देख सकता है। तो इसी चीज़ को हमें प्राइवेसी करना है। तो हमें करना क्या है, अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाना है और मोबाइल के सेटिंग में जाने के बाद हमें यहाँ पे ऐप्स, ऐप्स देख लेना है। किसी मोबाइल में ऐप्स रहता है, किसी मोबाइल में ऐप्स मैनेजमेंट रहता है। तो हमें ऐप्स में चले जाना है और ऐप्स में क्लिक करेंगे। इसके बाद सबसे नीचे आप देख रहे हैं ऐप लॉक, तो ऐप लॉक में क्लिक करेंगे और ऐप लॉक में जब क्लिक करेंगे तो अगर आप पहले से आप अपने मोबाइल में कोई भी ऐप में लॉक लगाए होंगे तो उसमें पैटर्न लॉक या Password सेट होगा। तो आपका जो पैटर्न लॉक है उसको यहाँ से खोल ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे Google Drive देख लेना है कहाँ पे है आप ये Google Drive। तो हम चलते हैं नीचे स्क्रॉल डाउन करके और देखते हैं, ये रही हमारी Google Drive। तो इसमें हमें अब लॉक लगाना है। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ से इसको इनेबल कर देना है। जैसे आप इसको इनेबल करते हैं तो आपकी लॉक लग चुकी है। इसके बाद अब बैक आते हैं। बैक आने के बाद अगर हम Google Drive को खोलते हैं तो Google Drive नहीं खुलेगी। ये देखिए, ये पैटर्न लॉक की आपको video में नहीं आएगा। तो चलिए हम अगर इस लॉक को फिर हटाना है तो आप कैसे हटाएंगे, तो फिर से चलना है अपने सेटिंग में और सेटिंग में जाने के बाद अगर आप सोच रहे हैं कि नहीं चलिए अब हम हटा लेते हैं, तो फिर हटाएंगे कैसे, तो फिर से आपको जाना है ऐप्स, ऐप्स में। ऐप्स कहाँ है, ये रही, सॉरी ये रही ऐप्स। ऐप्स में जाने के बाद ऐप्स लॉक में जाना है और अपने पास पैटर्न लॉक को यहाँ से खोल लेना है। तो जो भी आपकी पैटर्न लॉक है वो आपको इस video में नहीं दिखाई पड़ा होगा। इसके बाद पैटर्न लॉक नहीं दिखता है तो बाद यहाँ से इसको डिसेबल कर देते हैं। डिसेबल करने के बाद आपकी लॉक खुल चुकी है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि ये video ज़रूर आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये video अच्छी लगी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस video को लाइक करें, ताकि इस तरह की और भी video हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहें। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। तब तक के लिए फ्रेंड्स, बाय बाय।